दोस्तों, गर्मियों का सीज़न आ रहा है। गर्मियों के सीज़न में एक बहुत बड़ी समस्या होती है नकसीर, यानी नाक से एकाएक ब्लीडिंग होना। इसके लिए मैं आपको एक बहुत ही ज़बरदस्त तीन उपाय बताऊंगी। अगर आप इसको करते हैं तो इसमें आपको बहुत तुरंत ही राहत मिलती है और बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। तो दोस्तों, गर्मियों का सीज़न आ रहा है तो इन चीज़ों को आपको जानना ज़रूरी है। चलिए मैं आपको सबसे पहला उपाय बताती हूँ। सबसे पहला उपाय है प्याज। प्याज का आप कैसे करना है इस्तेमाल, प्याज को छील लीजिए, उसका एक मोटा सा टुकड़ा लीजिए, यानी छीलने के बाद आप इसको स्लाइस में काट लेंगे तो एक मोटा सा टुकड़ा आपको मिल जाएगा। जब भी नकसीर की समस्या हो तो नाक के नीचे इसको, जिसको भी हो रहा हो उसको सूंघने के लिए कहिए, सूंघे थोड़ी देर के लिए, दो से चार मिनट इसको सूंघे, फिर देखेंगे कुछ ही मिनटों में नाक से जो खून बहता है वो तुरंत ही रुक जाता है। तो बहुत ही आसान सा उपाय है, आप इसे इमीडिएटली कर सकते हैं। इसी तरह से जो दूसरा उपाय बताने जा रही हूँ वो भी बहुत इफेक्टिव है। तो इसमें से कोई भी आप उपाय ट्राई कर सकते हैं, या फिर आप अगर नहीं रुक रहा नकसीर तो आप इस तरह से इसको तीनों उपाय को भी कर सकते हैं। दूसरा है नमक का पानी। नमक ले लीजिए थोड़ा सा, उसमें पानी में घोल लीजिए। उसी जो नमक का पानी बन गया मिश्रण, इसको कुछ बूंदे, एक एक बूंदे ड्रॉप के रूप में नाक के अंदर डालिए। इससे क्या होता है, नाक के अंदर अंदर की जो झिल्ली होती है, जब ये ड्राई हो जाता है, बहुत सूख जाता है गर्मियों के सीज़न में, तभी ये ब्लीडिंग की समस्या होती है। तो ये झिल्ली को नमी करता है, जिससे कुछ ही मिनटों में नाक से खून निकलने की जो समस्या होती है वो बंद हो जाती है। तो ये भी बहुत ही आसान सा सिंपल सा उपाय है, इसे भी आप तत्काल कर सकते हैं। इसी तरह से जो तीसरा उपाय बताने जा रही हूँ बहुत ही इफेक्टिव है। आपको लेना है तुलसी की पत्तियाँ। देखिए तुलसी की पत्तियाँ हमारे लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। कई सारे रोगों में तुलसी की पत्तियों का यूज़ किया जाता है। तो इसे कैसे यूज़ करना है, तो आपको लेना है तीन से चार तुलसी की पत्ती। जब नकसीर जिसको निकल रहा है उसको दीजिए, उसको धीरे धीरे चबाए और उसका रस जो है वो धीरे धीरे जब अंदर जाएगा तो ये जो नकसीर निकलने की समस्या होती है, नाकों से ब्लीडिंग आना, ये समस्या तुरंत ही ठीक हो जाती है। तो चार से पाँच पत्तियाँ धीरे धीरे चबाएंगे, कुछ ही देर बाद देखेंगे नाक से खून निकलना बंद हो जाएगा। और दोस्तों सबसे ज़रूरी चीज़ होती है कि जब भी किसी को नकसीर आ रहा है, नाक से ब्लीडिंग आ रही है, तो उसे एकदम स्ट्रेट लिटा दिया करिए। सबसे पहले लिटाने के बाद ही आप इन उपायों को कर सकते हैं। दोस्तों वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक ज़रूर करिए, दोस्तों के साथ शेयर करिए। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें, इसे लेटेस्ट वीडियो को आपको तुरंत ही नोटिफिकेशन मिलता रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, bye bye, take care.